Hello everyone, welcome back to the channel. आज की नई वीडियो में हम बनाने वाले हैं drumstic की sabji. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हमने ले लिया है सॉफ्ट वाला सहजन, जिसे moringa, Munga और ड्रमस्टिक भी कहा जाता है। हमारे यहाँ तो इसे सहजन ही कहा जाता है। आपके यहाँ इसे क्या कहा जाता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो इस तरीके से हमने इसे अच्छे तरीके से धो के वॉश करके काट लिया है। यहाँ पे हमने चार बड़े आलू लिए थे, जिसको इस तरीके से हमने पीसेस में काट लिया है। आज ki recipe आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है, तो इसलिए वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। सब्ज़ी बनाने के लिए अब हम मसाला देख लेते हैं। यहाँ पे हमने तीन से चार बंच लहसुन का लिया है। यहाँ पर हमने लिया है दो चम्मच पीली सरसों, इसको भी हम डाल देंगे। यहाँ पे हमने चार से पाँच लाल मिर्ची लिया है और इसी के बाद हमने यहाँ पर लिया है चार से पाँच हरी मिर्ची। तीखा आप अपने स्वाद के अनुसार रख सकते हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसका पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट बनकर रेडी हो चुका है। अब हम देख लेते हैं आगे का मसाला। यहाँ पे हमने लिया है एक चम्मच मेथी दाना, एक चम्मच रेड चिली पाउडर और यहाँ पे हमने लिया है मसाले वाली खटाई। तो चलिए अब सब्जी बनाने का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। आज हम सब्जी प्रेशर कुकर में बनाने वाले हैं। हमने कुकर चढ़ा दिया है और उसमें डाल दिया है तेल। तेल के गर्म होते ही डाल देंगे मेथी दाना, जिसे थोड़ा तड़क जाने देंगे। अब जो हमने पेस्ट बना के रखा था उसको डाल देंगे इसमें। अब हम इसे अच्छी तरीके से भुनेंगे। अब जार में जो पेस्ट लगा हुआ था उसमें थोड़ा सा पानी डाल के उसका घोल बना के हम इसमें डाल देंगे। अब इसे अच्छी तरीके से भुनना है हमें तीन से चार मिनट के लिए। पेस्ट अच्छी तरीके से भुन गया है। अब हम इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे रेड मिर्ची पाउडर। अब फिर से इसे हम चलाएंगे। दोनों ही चीज़ें हमने यहाँ पे एक एक चम्मच डाला है। तो आप मसालों की रंगत देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से ये भुन रहा है। दो से तीन मिनट तक और इसे भूनेंगे, फिर हम इसमें डाल देंगे आलू। जब तक मसाला भुन रहा है तब तक आलू भी इसमें अच्छी तरीके से भुन जाएगा। इस तरीके से आप अपने घर में सब्ज़ी बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है ये सब्ज़ी। सभी चीज़ें अच्छी तरीके से भुन चुकी हैं। अब हम इसमें डाल देंगे मसाले वाली खटाई। इससे सब्ज़ी में बहुत ही ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आएगा।
अब हम इसमें ऐड कर देंगे सहजन, इसे भी अच्छी तरीके से भून लेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक। तो सब्ज़ी में हमें लीड लगा के सीटी नहीं लगाना है, इसे ढककर ही पकाना है क्योंकि सहजन बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। अब हम इसमें डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और फिर हम इसमें लगा देंगे थोड़ा सा पानी ग्रेवी के लिए। तो ये लीजिए, यहाँ पे अब हमने एक से डेढ़ गिलास पानी भी डाल दिया है। अब इसे छोड़ देते हैं पकने के लिए, इसे ढक देंगे और इसे पाँच मिनट तक पकाएंगे। पाँच मिनट हो गया है, अब सब्ज़ी को चेक कर लेते हैं। ये देखिए, सब्ज़ी में अच्छा बॉयल आ चुका है। तो अब हम देख लेते हैं कि सब्ज़ी हमारी पक गई है या नहीं। यहाँ पे हम आलू चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आलू हमारा अच्छी तरीके से पक गया है। अब हम सहजन को भी चेक कर लेते हैं। तो सहजन भी अच्छी तरीके से गल चुका है और सब्ज़ी हमारी बनकर रेडी हो चुकी है। अब हम सब्ज़ी को थोड़ा ठंडा होने देंगे, उसके बाद हम इसे करेंगे सर्व। इस तरीके से सब्ज़ी बना के आप अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रोटी चावल के साथ ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। तो सहजन की कई तरीके की सब्ज़ी बनती है, आगे हम वीडियो में शेयर करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। इस वीडियो को आप अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसा लगा। तो आज की वीडियो यहीं पे ख़त्म होती है। Thank you so much for watching.